जिंदगी में कभी ना कभी कठिन समस्या आने पर, जैसा कि आप जान सकते हैं, महामारी बीमारी कोरोना वायरस आने से और लॉकडाउन होने के कारण बहुत सारे लोग अलग-अलग राज्यों में फंसे रहने के कारण मांग कर रहे थे, अपने-अपने राज्यों में वीडियो बना के सोशल मीडिया में पोस्ट भी किया जा रहे थे कि हमें मदद की ज़रूरत है। और बहुत सारे लोग ऐसे जहां-जहां फंसे हुए थे काम के दौरान सोशल मीडिया में वीडियो बनाकर वीडियो पोस्ट किए और उस वीडियो में अपना राय और अपना प्रॉब्लम बता रहे थे और मदद करने के लिए एक ऐसी शख्सियत निकल के सामने आए, फिल्मों में नेगेटिव कैरेक्टर और रियल लाइफ में रियल हीरो, लोगों के दिलों में बस चुके हैं। वो कौन है, आइए जानते हैं। मैं हूं आपका दोस्त badshaha babu और हमेशा की तरह फिर से direct Dil Se India चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आज ऐसे कठिन समय पर लोगों के दिलों में बसने वाले और लोगों को साथ देकर अपने घरों तक पहुंचा के उनकी खुशियां लौटाकर अपने आप को साबित करके दिखा दिए, वो है sonu sood. तो अपने आप को साबित कर दिए, एक दिन ना एक दिन मैं इन्हीं के जैसा, प्रवासियों के जैसा कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करता था, तो इसी वजह से उनका दुख और दर्द मुझे पता है। इसलिए ऐसे महामारी बीमारी और लॉकडाउन के कारण लोग जहां जहां फंसे रहने के कारण मदद के लिए सामने आ गए और मदद एक दो आदमी को नहीं, बारह हजार से ज्यादा लोगों को मदद करे और जितने लोग घर पहुंच गए उनकी खुशियां वापस आ गई। बारह हजार से ज्यादा लोगों को मदद किए, बहुत सारे अलग-अलग राज्यों में भेजने की मदद करे। और ऐसे हालात में और लॉकडाउन में लोग जहां परेशान खाने से लेके अलग-अलग समस्या में जहां जिंदगी गुजार रहे हैं और उसी टाइम में एक शख्सियत आके लोगों को मदद करके अपने घरों तक पहुंचाना है। और बहुत सारे लोग अपने गांव और अपने घर पहुंचकर बधाई दिए सोनू सर जी को, जिन्होंने इतनी कठिन समय पर इनकी मदद करके और इनके घर तक पहुंचा के इनकी मुस्कान वापस लेके आए। और इससे खुशी की बात क्या है। और इसी तरह केरल में एक सौ अस्सी लड़कियां जो कि सिलाई या टेलरिंग का काम करने के लिए उड़ीसा से केरल आए थे और लॉकडाउन होने के कारण, वहां बंद होने के कारण वो कंपनी तो घर आने की मांग कर रहे थे। बहुत प्रॉब्लम और मुश्किल का सामना करते हुए वहां वीडियो बना के लोगों तक पहुंचाए कि हमें मदद की जरूरत है। और इसी तरह उड़ीसा गवर्नमेंट से भी अपील की और अपने राज्यों के सांसद और जितने भी समर्थक लोग थे उनसे भी अपील किए, मदद की गुजारिश करते रहे, लेकिन कोई ऐसा नहीं निकला कि आगे बढ़ के इन्हें मदद करें। जिंदगी जब तक रहेगी तब तक याद करेंगे सोनू सर आपके एहसान को, जो कि ऐसे हालात में किसी का भी काम आना और मदद करना, इससे बड़ी खुशियों की बात हम सब के लिए और क्या चाहिए। और वही लड़कियों के गांव के बीजेडी के सांसद anubhav mohanty फिल्मों में, ओडिया फिल्मों में सुपरस्टार हैं, क्या वो भी चाहते थे तो मदद इनकी जरूर करते थे। लॉकडाउन के कारण सर दिल्ली में लॉकडाउन का पालन कर रहे थे, तो इसलिए मदद करने के लिए किसी के आगे नहीं आ पाएंगे। सेम इसी तरह सोनू सर जी भी लॉकडाउन का पालन कर रहे थे। ओडिशा गवर्नमेंट से बात किए और हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी से भी उनके समर्थक के लोग से बात करके तो फैसला लिए लोगों का मदद करने। मेरा रिक्वेस्ट है anubhav mohanty सर को, अगर आप मेरी वीडियो देखते होंगे तो मेरी बात का एक जरूर याद रखना। अगर ऐसे हालात में लोग परेशान तंगदस्त हाल में हैं, जहां लोगों को मदद मांगने के लिए वहां पे अपील कर रहे हैं, तो इसी टाइम में आपको साथ देना जरूरी था और आपको साथ देना चाहिए, क्योंकि आपके ही पड़ोसी हैं, आपके ही बासिंदे हैं और आपके ही फैंस हैं। दोस्तों, मुझे एक बात की बहुत बड़ी दुख फील हो रही है और आप भी कमेंट में जरूर बताना। हमारे देश में बहुत सारे गरीब लोग ऐसे हैं कि काम के दौरान कहीं ना कहीं जाके अपना पेट पालने के लिए काम करते हैं। वो किसी न किसी हमारे जरूरत के काम में ही काम करते हैं। अगर ऐसे हाल में लॉकडाउन हो गया, जैसा कि बहुत सारे लोग रोड पे आ गए, पैदल चल रहे थे, उनको रोकने वाला एक ही बंदा था, सोनू सर जी। तो ऐसे लोगों को बहुत सारे लोग पीछे हट जाते हैं मदद करने के लिए, क्योंकि बॉलीवुड में बहुत सारे लोग ऐसे थे क्या उनके पास मदद करने के लिए कोई रास्ता नहीं था, वो भी सामने आके मदद कर सकते थे। और क्रिकेटर में बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि वो भी आके सामने मदद कर सकते थे ऐसे लोगों का। और पॉलिटिक में भी बहुत सारे लोग हैं, वो भी आके मदद कर सकते थे। गवर्नमेंट के तरफ से जो भी मदद हो रही है, तो बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं उन तक नहीं पहुंच पा रही है, तो बहुत परेशान हाल में रहते हैं। और ऐसे हाल में सोनू सर जी आके बारह हजार से ज्यादा लोगों को मदद करके अपने घरों तक पहुंचाने के बहुत बड़ा एहसान और करम काम किया आपने। बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद कहना चाहता हूं, direct Dil Se आपको thank you कहना चाहता हूं। बस इजाजत दीजिए, मिलूंगा इसी तरह एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, direct Dil Se India.